हेलो नमस्कार। प्रश्न दिया हुआ है, यदि संख्या x चार चार छः एक को ग्यारह से विभाजित किया जाए तो x का मान क्या होगा। अपन को किसका मान बताना है, x का मान बताना है। तो सबसे पहले अपन x की डिविजिबिलिटी का रूल पता कर लेते हैं। x मतलब ग्यारह की विभाज्यता के नियम, विभाज्यता ग्यारह की विभाज्यता के नियम पता कर लेते हैं कि क्या-क्या नियम है। ठीक है, जब ग्यारह की विभाज्यता का नियम क्या कहता है कि विषम अंकों का योग, विषम अंकों का योग अंक स्थानों, विषम अंक स्थानों का योग प्लस सम अंक स्थानों का योग, स्थानों का योग कितना आना चाहिए, या तो ग्यारह का गुणज हो या शून्य हो, या कितना हो, शून्य हो। चलो अपन देखते हैं तो क्या है, चार चार छः एक एक्स। ठीक है, अब देखते हैं अपन तो x का मान क्या होगा। तो अपन सबसे पहले इनका काउंट कर लेते हैं। ठीक है, कितना हो रहा है, विषम विषम पहले एक तीन और पाँच, मतलब एक स्थान, तीन स्थान और पांच स्थान का कितना योग आ रहा है, स्थानों का योग, स्थानों का योग। ठीक है, स्थानों का योग कितना आएगा, तो x plus चार प्लस एक। अब सम का देख लेते हैं, सम स्थानों का योग, सम स्थानों का योग, सम स्थानों का योग देख लेते हैं। तो सम स्थानों का योग कितना आएगा, तो ये होगा चार और छः मतलब दस, और ये कितना होगा, चार और एक पाँच हो रहा है, चार और एक पाँच हो रहा है। तो या यदि यहाँ पर भी पाँच रख दिया जाए तो पाँच और पाँच दस हो जाएगा, मतलब यदि ये क्या हो जाएगा, पाँच, पाँच रखने पर, पाँच रखने पर। अब क्यों रखे, हमने पहले ही बता दिया है क्यों रखा अपन ने पाँच, कि ये दस है। ठीक है, तो मतलब सम स्थानों का योग हो गया और विषम स्थानों का, सम स्थानों और विषम स्थानों का योग या अंतर, योग या अंतर, तो यहाँ योग या अंतर कर लेते हैं, योग या अंतर कर देते हैं, ये योग या अंतर। ठीक है, तो ये कितना हो गया, तो विषम स्थानों का हो जाएगा, यदि पांच रखेंगे तो पाँच चार चार छः एक रख दिया तो क्या होगा, यहाँ पे पाँच और चार नौ और एक दस, कितना हो गया दस, मतलब विषम और सम का कितना हो जाएगा ग्यारह माइन दस माइनस दस बराबर जीरो, मतलब शून्य, पूरा पूरा शून्य, मतलब कंडीशन अप्लाई हो रही है, तो इसलिए ग्यारह से पूर्णतः विभाजित हो जाएगी। Thank you.